Welcome to the third part of the explanation. We were seeing the chapter Rise of Christianity. और इसमें मैंने द मिडवल पीरियड के बारे में बता दिया था आपको, फिर बर्थ ऑफ क्रिश्चियनिटी इसके बारे में आपको समझा दिया था। I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा अच्छे से। आज के वीडियो में हम लोग लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे मेन टीचिंग्स ऑफ जीसस। इसका ये मतलब है कि जीसस हमें क्या सिखाते थे या फिर उस वक्त के लोगों को क्या सिखाते थे, ठीक है। मतलब वो इतने फेमस क्यों हो गए लोगों के बीच में, वो कुछ अच्छी बातें बोलते थे तभी तो फेमस हो गए ना, और सभी लोग उन्हें बहुत प्यार करते थे। तो आज हम लोग लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे मेन टीचिंग्स ऑफ जीसस, कि जीसस क्या उपदेश देते थे, उपदेश यानी कि क्या लेसन लोगों को सिखाते थे। Main teaching of Jesus. The teachings of Jesus were simple yet revolutionary. Revolutionary का मतलब है कि मतलब एकदम क्रांति, क्रांतिकारी, मतलब लोगों को बस बहुत सिंपल सा बात बोलते थे, बट वो सिंपल सा बात भी ना लोगों के माइंड में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होता था और लोग खुद को बदल लेते थे, एक अच्छे इंसान बन जाते थे। He established a code of conduct for men and women based on unconditional love for God. और उनका ये लेसन था, उनका ये वो लोगों को सिखाते थे कि हमें भगवान के ऊपर बहुत ज़्यादा फेथ रखनी चाहिए और हमें अनकंडीशनल प्यार करना चाहिए भगवान से। True love for one's neighbour, और अपने पड़ोसियों से प्यार करने चाहिए। <laughs> वैसे आप अपने पड़ोसी से प्यार करते हो या नहीं, आ, आप मुझे बताना, ठीक है, कमेंट सेक्शन में, या फिर आपका पड़ोसी कैसा है ये बात भी मुझसे शेयर करना। लेकिन जीसस कहते थे कि हमें अपने पड़ोसियों से अच्छे से बात करनी चाहिए और प्यार करने चाहिए। Jesus taught that there was one God who was compassionate, loving and forgiving. Sorry, it's compassionate. Compassionate का मतलब होता है दयालु, ठीक है। लविंग मतलब प्यार करना और फॉरगिविंग मतलब होता है जो क्षमा कर देता है। तो जीसस कहते थे कि एक ही भगवान है जो कि हम बहुत दयालु हैं और हमसे वो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और वो सभी को माफ़ कर देते हैं। मतलब अगर कोई गलती भी हो जाती किसी से जाने अनजाने में तो वो माफ़ कर देते हैं भगवान। He believed that as children of God, we should mold ourselves in the image of God. और उनका कहना था कि हम लोग भी भगवान के ही बच्चे हैं, तो हम लोग को भी मोल्ड होके, मतलब कि मोल्ड मतलब होता है जैसे कि मिट्टी है तो मिट्टी से जो मूर्तिकार है वो क्या करते हैं, मूर्ति बना देते हैं ना, मतलब कि मिट्टी है वो तो ऐसे मिट्टी है, बट उसको उठाते हैं, उनको गीला करते हैं और उनको शेप देते हैं तो एक मूर्ति बन जाता है ना। तो उसी तरीके से जीसस कह रहे हैं कि हम लोग भी तो भगवान के बच्चे हैं और हम लोग को भी मोल्ड करके अपना शेप को भगवान के जैसा बनना चाहिए।
We should love our neighbours, हमें अपने पड़ोसियों के साथ अच्छे से बात करनी चाहिए और प्यार करनी चाहिए, including the poor, sinner and even our enemies. अगर आपका पड़ोसी गरीब हुआ तो भी आपको प्यार करना चाहिए, सीनर यानी कि कुछ गलत काम किया हो, दोषी हो, फिर भी आपको प्यार करनी चाहिए। और and even if our enemies, हमारा दुश्मन भी रहे ना, तो फिर भी हमें प्यार करना चाहिए। We should help the needy and do good even to those who harm us. और फिर कह रहे हैं कि जो ज़रूरतमंद है उससे उसकी हमें मदद करनी चाहिए, और जो हमें नुकसान पहुंचाते हैं उस उसे भी हमें मतलब उनको भी हम लोग मदद करें जब वो ज़रूरत में हो तो। We should forgive our enemies, हमें अपने दुश्मन को माफ़ कर देना चाहिए। And win love win them with our win them over with our love, और हमें अपने प्यार से उसे मनाना चाहिए और उसे जीत लेना है। Since God loved sinner and forgave them, भगवान जी जो हैं वो भी तो जो दोषी होता है उसे भी तो मतलब प्यार करते हैं ना और माफ़ कर देते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से हम लोग भी अपने दुश्मन को माफ़ कर दें और उनके साथ अच्छे से व्यवहार करें। Jesus said that we should do the same, मतलब जीसस का भी कहना था कि जैसे भगवान लोगों के साथ बिहेव करते हैं वैसे ही हम लोग को भी दूसरे लोगों के साथ बिहेव करना चाहिए। He completely rejected the eye for an eye and a tooth for a tooth principle. मतलब कि ये बहुत विरुद्ध है आई फॉर एन आई, मतलब कि अगर तुम आँख दिखाओगे तो मैं भी आँख दिखाऊंगा, अगर तुम डांट के बात करोगे तो मैं भी डांट के बात करूंगा। ये प्रिंसिपल के बिल्कुल विरोध में थे जीसस। ठीक है, यहाँ तक अच्छे से समझ आ गई आपको? अगर समझ आ गई तो वेल एंड गुड, आगे हम लोग पढ़ते हैं। बट अगर यहाँ तक कोई डाउट था तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में पूछना। आगे पढ़ते हैं। Jesus' interpretation of Jews' law clashed with the idea of the Jewish religion leaders who followed the scriptures literally and not in spirit. Jesus did not claim that his teaching were original. His mission was not to change the law but to propagate them according to his understanding and interpretation of the Jewish scripture. तो हुआ क्या कि जब जीसस अपना जो मॉरल या फिर जो लेसन लोगों को सिखाते थे ना, तो कुछ जूइश लीडर जो है, जो जूइश एक धर्म है, ठीक है ना, मैं इनिशियली मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था कि जूइश एक धर्म है, तो वो धर्म के कुछ जो लीडर है, लीडर मतलब कि जो धर्म के बहुत बड़े-बड़े जो लोग हैं, जो धर्म को चलाते हैं, वो ना नाराज़ हो गए थे जीसस से कि तुम ये सब क्यों कर रहे हो, मतलब तुम ये सब बातें क्यों कर रहे हो जो कि जूइश स्क्रिप्चर्स के खिलाफ़ है। तो जीसस बोला कि मैं किसी के खिलाफ़ नहीं बोल रहा हूँ, मैंने जो पढ़ा है मैं अपने अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे जो भी मैं समझा हूँ अपने धर्म को, उसके बेसिस पे मैं लोगों को समझा रहा हूँ। ये बात उन्होंने बताया।
और फिर कुछ दिनों के बाद जीसस और भी लोगों में पॉपुलर होने लगे और ये बातें ना वो जो जूइस लीडर सब थे ना, मतलब उनको ना बहुत खटकती थी कि अरे जीसस ऐसे बढ़ेगा तो फिर तो हमारा धर्म संकट में आ जाएगा, ठीक है, इस तरीके का उनका माइंड में आने लगा था। Jesus strengthened of character, intelligence, wisdom, compassion and simplicity. Compassion का मतलब दया, ठीक है, और सिंप्लिसिटी का मतलब सिंपल रहना। Attract large crowds wherever he went. तो जीसस जहाँ भी कहीं जाते थे ना तो वो लोग ना उनसे अट्रैक्ट हो जाते थे, लोग उनकी बातों को आके सुनने लगते थे और सब बहुत शान से जीसस की बातों को सुनते थे और अपने लाइफ में इम्प्लीमेंट भी करते थे। This greatly enlarged the Jewish religious leader who felt threatened by his growing popularity. और इधर जो जूइस जो लीडर था ना वो पूरा मतलब डरा डरा सा था, वो लग रहा था, उन्हें लग रहा था कि अब तो हमारे धर्म को खतरा होगा क्योंकि जीसस जो है वो मतलब जिस तरीके से पॉपुलर हो रहे हैं ये ठीक बात नहीं है। ऐसी बातें उन लोगों के माइंड में आने लगी। This turned hostile and convinced Pontius Pilate, the Roman governor, that Jesus was a threat to the political authority of the Romans. तो फिर जो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था ना कि ये जो जूस थे वो पपेट रूलर थे रोमन्स के। मैंने बताया कि रोमन एम्पायर जो कि पैलेस्टीन को भी कब्जा कर लिया था, और वो मतलब रोमन के जो रोमन एम्पायर के जो बड़े-बड़े किंग थे वो जो है वो पपेट रूलर बनाए थे। पपेट रूलर का मतलब है कठपुतली, मतलब जैसा वो बोलेंगे वैसा ही वो राजा करेगा। तो जूइस कुछ रा-, राजा को बना दिए थे और वो लोग लोगों का, लोगों का जो भी प्रॉब्लम्स होता था वो सॉल्व करते थे और मतलब ठीक नहीं था ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम, ठीक है। तो ये जो जूइस लीडर थे ये ना जाके रोमन गवर्नर है उसके कान में भर दिए। ये जो रोमन गवर्नर है उसका नाम है पॉन्टियस पाइलेट, ठीक है। इनके कान में जाके भर दिए कि जिस तरीके से जीसस फेमस हो रहे हैं इससे तो हमारा धर्म जो है मतलब बहुत खतरा हो जाएगा और जो है आपका जो मतलब ये राजगद्दी है ये भी ख़त्म कर देगा जीसस। इस तरीके से डराने लगे उस वहाँ के गवर्नर को, जो रोमन गवर्नर थे। फिर ये सब ना कुछ कुछ प्लान करके जीसस को मतलब फंसाने में तुल गए। Jesus was put on trial and sentenced to death, और फिर इनको मौत की सज़ा सुनाई गई। He was nailed to a cross and crucified. और इन्हें ना एक क्रॉस था, देखो ये जो क्रॉस है इसी क्रॉस में जीसस को लिटा दिया गया और इनके हाथ पे कील ठोका गया और इनके दोनों पैर को एक साथ ज्वाइन कर दिया गया और उनके पैर के बीच में बीचों बीच ना कील ठोका। उफ बाप रे। और इसे क्रूसीफाइड किया गया। क्रूसीफाइड मतलब होता है ये क्रॉस में लटकाना।
He died as a slow and painful death. और किसी के हाथ में अगर कांटी ठोक दिया जाए, नेल अगर ठोक दिया जाए, तो वो उनका कितना दर्द होगा। तो जीसस भी एकदम इसी तरीके से स्लो डेथ हुआ उनका, एकदम दर्द में उनका डेथ हुआ। Firm in the belief that thought suffering he had fulfilled his mission as the Messiah और सर्वाइवर। और यहाँ पर जीसस ने अपना काम कर दिया। जीसस का काम था आके कि ये जो हुकूमत है, हुकूमत मतलब ये जो रूल कर रहे हैं रोमन्स, इससे आम लोग का है, इससे छुटकारा दिलाना। तो जीसस अपना काम आधा ऑलमोस्ट कर चुके थे। Jesus body was placed in a sealed tomb, मतलब एक गुफा में, एक मंदिर टाइप का गुफा था, तो वहाँ पे उनका बॉडी को रखा गया था। On the third day after his death, उनके मौत के तीन दिन के बाद, his disciple found the tomb empty. तो जिस मंदिर गुफा में रखे थे ना, तो वहाँ से इनका डेड बॉडी गायब हो गया था। और, और ये चीज़ देखे थे उनका एक डिसिपल, डिसिपल का मतलब होता है स्टूडेंट, उनका एक स्टूडेंट देखे थे। His followers believe that Jesus has had been resurrected. Resurrected का मतलब होता है कि मतलब, आ, फिर से जन्म ले लेना, मतलब पुनर्जीवित हो जाना। कोई इंसान मरा हुआ है, फिर मरे हुए से वो जी जाना, ठीक है। तो इन-, इनके फॉलोअर्स ये बिलीव करते हैं कि इनका जो डेथ हुआ और डेथ के तीन दिन के बाद उनका बॉडी गायब हो गया वहाँ से, तो इसका मतलब ये है कि जीसस ने फिर से जन्म लिया। और ये चमत्कार देख के ना लोगों के मन में और फेथ जाग गया जीसस क्राइस्ट को लेके। This conviction among his followers led to the emergence of new community, the Christian community. और ये चीज़, यही चीज़ जो जीसस इतने दिन से प्रीच कर रहे थे ना, तो जीसस के डेथ के बाद ना मतलब लोगों के मन में आया कि नहीं, हम लोग को अब अपना धर्म बनाना है, और यही धर्म था क्रिश्चियन, ठीक है। क्रिश्चियन कम्युनिटी का यहाँ से जन्म हुआ। The enemy of Jesus has crucified him, but he lived in on, on in the hearts and mind of his followers, not only in Palestine, far, but far beyond its boundaries. फिर इनका फॉलोअर्स का कहना था कि ये तो जीसस को मार दिए हैं, वो जो जूइश लीडर थे और रोमन के जो लोग थे, ये तो मतलब मार दिए जीसस को, बट हमारा जो, जो टीचिंग जो हमें सिखाए हैं और हमारी ज़िंदगी को जो बदले हैं जीसस, वो हम हज़ारों लाखों फॉलोअर्स के दिल में हमेशा ज़िंदा रहने वाला है। तो यहाँ से एक नई कम्युनिटी का जन्म हो गया और यहाँ से क्रिश्चियनिटी का मतलब एक अलग धर्म बन गया।
His life and teaching impacted the then known civilized world in an extraordinary and revolutionary manner. मैंने रिवॉल्यूशनरी का मतलब बताया कि क्रांतिकारी, ठीक है, तो पूरा क्रांति आ गया लोगों में और लोग जो है वो बट गए, ठीक है, यहाँ से क्रिश्चियन का जन्म हो गया, क्रिश्चियनिटी का। ठीक है, वीडियो को जो है वो काफ़ी लंबी हो गई है, तो आज के वीडियो में मैं यहीं तक रखता हूँ और मैं कंटिन्यू करूँगा लास्ट पार्ट में, जो कि होगा पार्ट फोर, और ठीक है, वहाँ पे मैं ये पूरा बुक कंप्लीट कर दूँगा। आई होप यहाँ तक आपको अच्छे से समझ आ गई होगी, ठीक है ना। आ, तो मैं मिलता हूँ अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.